अब हम बात करते हैं दोस्तों जर्मनी के इतिहास के बारे में कि जर्मनी में सारी सिच्छा का इतिहास क्या था तो दोस्तों इसके बारे में थोड़ा मैं डीटेल कर देती हूँ कि जर्मनी में सारी सिच्छा की इतिहास में और दूसरा नाम आता है adult speech जिनको जिनका नाम ध्यायाम को समाने सिच्छा का महत्पुर अंग बनाने के समन्द में याद किया जाता है तो इसको आप ध्याय में रखिएगा और सभी ने क्या क्या पुस्तके लिखी है इसके बारे में भी जानेंगे तो चलिए चलते हैं कोस्टन की तरफ कोस्टन है दोस्तों कि जर्मनी के गट मट नामक बिद्वान ने कौन सी किताबों पर कार किया तो दोस्तों जर्मनी के गट मट नामक बिद्वान ने जिनको जर्मनी में जिमनास्टिक के पितामा कहा जाता है इन्होंने दो पुस्तके लिखी हैं जिमनास्ट दूसरी भाग में धावन पेकने रस्यपर चरना निर्टिये कुस्ती चलना ताहि चैनिक ब्यायां के बारे में बताया है और दूसरा बुक है इनका खेल गेम खेल गेम पुस्तक में इन्हों ने 105 मनरंजन खेलों के बारे में बताया है नेक्श कोश्चन है किस ब्यक्ती ने सारी की सिच्छा को जर्मनी में राष्टी एकता का एक जरिया बताया तो अभी मैं तुरंत बताई है दोस्तो राष्टी एकता का जरिया बताया जर्मनी में सारी सिच्छा को तो वे थे फेडरीक लुडवीक जान नेक्ट कोस्चन है कि जर्मनी के किस बिद्वान ने टंड वेरियन मुमेंट की शुरुवात की थी तो दोस्तो इन्होंने किस ने किया था तो फेडरिक लुडविग जान ने किया था और टंड वेरियन मुमेंट जो एक आयताकार मैदान था दोस्तो इन्होंने अठाव से ग्यारे में इसको बनवाया नेश्ट कोश्चन है नेश्ट कोश्चन है जर्मनी में आधुनिक सारे सिच्छा को से समंधित करते हुए विचार किसने दिया जर्मनी में आधुनिक सारे सिच्छा को सिच्छा से समंधित करते हुए विचार दिया जान बर्नार्ड बेशडू किसने दिया जान बर्नार्ड बेशडू जिनको जर्मनी में आधुनिक सारे सिच्छा का पितामख कहा जाता है एक कोस्टन भी पुछेगा तो ध्यान में रखेगा नेक्ट कोस्टन है कि 1774 में रसिया के नक्से कदम पर चलते हुए जर्मनी के डेशु नामक अस्थान पर नेट्रेलिस्टिक स्कूल को किस नाम से जाना जाता था तो इसको जाना जाता था फिलेंथ्रोपीम के नाम से दोस्तों जैसा कि इसको बनवाया था कि इसने जान बर्नार्ड बेसदू ने जिनको मजर्मनी में आधुनिक सारे सिच्छा का पितामख कहा जाता है इन्होंने ही 1774 में रसिया के यानि की रूस के नक्से कदम पर चलते हुए एक देशु नामक अस्थाम पर 1774 में प्रकितिवादी पार साला फिलेंट्रो प्रियंग बनाया था तो किस नी बनाया था जान बर्नार्ड बेशदो ने नेक्स्ट कोचन है जर्मनी में वह कॉन सा पहला सिचक था जिसने पूरे स्कूल को एक घंटा सुबह तथा दो घंटा दो पहर भिन भिन खेलो को खिलवाया तो वह कॉन था सिचक था वह था जान साइमन कुन था जान साइमन जो जन बरनाट बेशुदों के फिलन्थोप्रियम यानि प्रकृतिवादी पार साला में सिच्छक थे नेक्ट कोस्चन है कि वह कौसा बिद्वान था जिसने फिलन्थोप्रियम के सिच्छक कारे से अभिप्रेरित होकर 1885 में सनेपन थाल एजुकेशन इस्टिट्यूट खोला तो वह कौसा बिद्वान था दोस्तों वह था क्रिस्चियन गोथी साल्जमेन कौन था क्रिस्चियन गोथी साल्जमेन जैसा कि जब जान बर्नाड बेसदों ने प्रकितिवादी पार साला फिलन्थोप्रियम खोला उसमें सिच्छक रूप में कारे किये जान साइमन और इसे फिलन्थोप्रियम से प्रभावित होकर कृस्चियन गोथी साल्जमेन ने सनेपन थाल सिच्छा बिद्याले की स्थापना की नेक्ट कोश्चन है कि जर्मनी में किस बिद्वान को आधुनी के काले ने सारी लिग सिच्छा का पिताम हो कहा जाता है तो किसको कहा जाता है जे बी बेसडो यानि कि जान बर्नार्ड बेसडो को नेक्स कोश्चन है दोस्तो कि जर्मनी जिवनास्टी का ग्रेंड फादर किसे कहा जाता है जर्मनी में जिवनास्टी का ग्रेंड फादर बोला जाता है जान क्रिश्टोफर फैडरिक गट मॉट्स को किसको जान क्रिश्टोफर फैडरिक गट मॉट्स को जर्मनी में जिवनास्टी का पिता कहा जाता है और आधनिक सारी सिच्छा का पिता कहा जाता है जर्मनी में जार बर्नार बेश डूपो तो दोनों याद रखिएगा नेक्स कोस्चन है कि जर्मनी के गर्स मर्स नामक बिद्वान ने कौन सी दो किताबों पर कारे किया तो उन्होंने कौन सी दो किताबों पर कार्य किया दोस्तो तो जिमनाश्टिक फार्दयंग एवं खेल पुस्तक पर उन्होंने कार्य किया किस ब्यक्ति ने सारी सिच्छा को जर्मनी में राख्ष्टिय एकता के एक जरिया बताया तो किस ने बताया दोस्तो इस बात को बताया फेडरीक लुडवी की जानने तो राश्टि एकता जर्मनी में बात आएगी तो फेडरीक लुडवीक जान और आधनिक सारी सिच्छा का पितामह जर्मनी में कौन था तो जान बर नार्ड बेस दो एंड जर्मनी में जिवनाश्टी का पिता मह कौन था तो फिर गर्समर्स यह आप ध्यान में रखेगा नेश्ट है जर्मन के किस बिद्वान ने टर्वेलियन मुमेंट की शुरुवात की तो फेडरिक लुडविक जान ने नेश्ट है लुडविक जान ने 1811 में टर्ण पलाज किसको नाम दिया तो दोस्तों इन्होंने टर्ण पलाज किसको नाम दिया तो एक आयता कर मैदान को जिसके अंदर बैलेंस बीम, होरिजोंटल बार, ट्रेक आदी बनाया गया था उसको इन्होंने टर्न पलाज नाम दिया नेक्स्ट कोश्चन है कि जर्मन जिमनाष्टिप पर किसने किताब लिखी तो जर्मन जिमनाष्टिप पर किताब लिखी फेडरिक लुडविक जानने अठारा सो सोलने ठीक है फेडरिक लुडविक जान ने 1816 में जैसा कि गर्समर्स निखा है जिवनाश्टिक फॉर्दा यंग एंड खेल पुस्थक अब फेडरिक लुडविक जान ने क्या लिखा है जर्मन जिवनाश्टिक इसको ध्यान में रखिएगा एंड दोस्थों नेक्ट कोश्चन है किसे बिद्वान में मैन्यूल आप जिवनाश्टिक फॉर्द इसकूल नामक किताब लिखी है यानि जिवनाश्टिक प्रणावी हिंदी में कहेंगी और इंग्लिस में मैन्यूल आप जिवनाश्टिक फॉर्द इसकूल नामक किताब किस ने लिखी है तो इराल्प स्पीच ने लिखा है इन्हों ने ही जर्मनी में सारिक सिच्छा को समाने सिच्छा का एक अंग बनाया था नेक्ष कोश्चन है दोस्तों कि जर्मनी द्वारा मॉन्ट्रियर उलम्पिक में तिसरा जर्मनी द्वारा मॉन्ट्रियर उलम्पिक में तिसरा अस्थान प्राप्त करने के पस्चात सारिक सिच्छा को पहली कच्छा से अनिवारे विशय के रूप में रखने में किस विद्वान की अहम भुमिका थी तो ओ था कार्ल डाइम का अब हम बात करते हैं डेनमार्क के इतिहास के बारे में तो डेनमार्क का इतिहास जो है डेनमार्क में दोस्तो वनली दो लोगों का नाम आता है फ्रेंच नेस गाल का तो कोश्चन है डेनमार्क में आधनिक सारज सिच्छा का पिता किसे कहा जाता है तो फ्रेंच नेस गाल को कहा जाता है नेस्ठ है डेनमार्क के किस विद्वान को गर्स मर्स्त का अनुआई कहा जाता है तो फ्रेंच नेस गाल को गर्स मर्स का अनुआई बोला जाता है नेक्स्ट है दानिरा जिमनास्टिक कहां पर चली था तो दानिरा जिमनास्टिक डेनमार्क में पर चली था नेक्स्ट है स्वीडन का इतिहास जैसा कि स्वीडन की इतिहास में दो लोगों का नाम में रूप से आता है और इस स्वीडन की इतिहास से कोषचन हंडरेड पर्सेंट हर बार कुछा जाता है तो आपको स्वीडन की इतिहास के बारे में विसेश रुप से जानना चाहिए तो सबसे पहले बात करते हैं पर हैन्री क्लीन से सुरू करते हैं तो कोस्टन है कि स्वीडन में आद सारीक सिछा को उचा दरजा दिये जाने में किस विद्वान का हाथ था तो पर हैन्रीक लिंग का नेक्स्ट है दोस्तो कि पर हैन्रीक लिंग ने जिमनास्टिक को कितने समूहों में बाता था तो इन्होंने जिमनास्टिक को चार समूहों में बाता था कौन कौन से दोस्तों सैचिक जिमनाश्टिक, सैनिक जिमनाश्टिक, स्वास्थवर्धक जिमनाश्टिक, कलात्मक जिमनाश्टिक इस चार भागों में परहेंडिक लिंग ने जिमनाश्टिक को बाटा था नेक्स्ट है कि परहेंद्रिक लिंग द्वारा सरीर को मजबूती देने के लिए गलत आसन को रोकने के लिए जो अभ्यास बनाए उनको क्या नाम दिया गया तो उनको नाम दिया गया फ्राम गिविंग मुमेंट नेक्स्ट है परहेंद्रिक लिंग की याद में 1949 तथा 1949 में उनकी बरसी के दिन कौन सा समारोह आयुजित किया गया तो कौन सा समारोह आयुजित किया गया था दोस्तो तो दर लिंग यार्ड ठीक है तो लिंग यार्ड आयुजित किया गया था परहेंद्रिक लिंग के बरसी के लिए उसके मृति दियोर्स को याद करने के लिए यह आयुजित किया गया था उसके पुत्र जालमर लिंग के द्वारा यानि परहेंद्रिक के पुत्र जालमर लिंग के द्वारा किया गया था कि हनुमान ब्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती की एक टीम ने किस लिंग्यार्ड में भारतिय संस्कीती व उसकी पधती का प्रदर्शन किया था तो किस लिंग्यार्ड में किया था तो यह 1949 सेकेंड लिंग्यार्ड स्टाक होम में किया था बेरी बेरी important question है जैसा कि यह भी कुछ सकता है कि प्रथम लिंग्यार्ड कब हुआ था तो प्रथम लिंग्यार्ड हुआ था 1949 में इस्टाक होम में और बिदिये लिंग्यार्ड इस्टाक होम में ही हुआ था और जिसमें हर्वान ब्यायां प्रसारक मंडल ने बाती संस्कीति और उसकी पधती वह मलखंब आदिका प्रदर्शन किया था तो यह आपको very important है दिश्ट अंपार करते हैं कुछ इनही इतिहास में सारे सिछास जेनेरल कोस्टम कहें हैं कि निवने में से किसने उलम्पिक मि phon को एहохेंस से आजित इसताल स्थ्रतording लाने का प्रचलन सुरु किया तो इस चीज का प्रचलन शुरु किया काल डायम ने नेश्ट है अंतराश्टी उलम्पिक समीथी का मुख्याले कहां इस थी थै दोस्तो तो स्विर्जन लेन वे इसकी इस्थापना कब हुआ था था अठारो सोच चोरारवे भे ठीक है नेश्ट है दोस्तों किसने इस्थापना किया था तो किसने किया था इस्थापना उलम्पिक की पितामा किसे कहा जाता है दोस्तों आधनिक उलम्पिक की पितामा पीरेडी कुबर्टिंग को इन्होंने ही अंतराश्टी उलम्पिक समीटी यानि कि इंटरनेशनल उलम्पिक कमिटी आई ओसी की स्थापना किया था अठारा सो चौरानवे में नेश्ट कोशन है प्राचीन ग्रीस में डिडॉस केलियम क्या होता था तो प्राचीन ग्रीस में डिडास केलियम जो होता था उस संगीत भी द्याले हुआ करता था नेश्ट है प्राचीन ग्रीस में गाड आफ हिलिंग किसे माना जाता था तो प्राचीन ग्रीस में गाड आफ हिलिंग जियस देवता को कहा जाता था नेश्टे दोस्तों कि लेजियम की स्थापना किस ने की थी तो लेजियम की स्थापना किया था एरिस्टोटल यानि की अरस्टू ने उन्हीं को एरिस्टोटल भी कहा जाता है नेश्टे प्राचीन रूम में कैमपस मार्टियस क्या होते थे तो सैनिक मैदान को प्राचीन रूम में कैमपस माटियस बोला जाता था नेश्ट है प्रथम स्पेशल उलम्पिक कहां हुए थे तो यूएस से यानि अमेरिका में हुआ था नेश्ट है टर्ल वेरियन मुमेंट गर्मनी में किसने सुरू किया था यह कोश्चन कई बार रिपीट हो किया इसको सुरू किया था लुडविक जानने फेडरिक लुडविक जानने लेश्ट कोश्चन है राजकुमारी अमरित कौर कोचिंग इस कीम की सुरुवात कब हुई तो इसकी सुरुवात हुआ था 1903 में नेक्स्ट है इसकूल गेंस रिडेशन आफ इंडिया की स्थापना कब हुई तो इसकी स्थापना हुआ था 1904 में नेक्स्ट है अत्रिक्त सक्ती की धाड़ा थियोरी अफ सरफवल्स इनरजी किस बिद्वान ने प्रतिपादित किया था तो इसको किया था कार्ल गुरूस ने नेक्स्ट है मनुरंजात्मक धाड़ा यानि रिक्रियेशनल थियोरी किस बिद्वान ने दी थी तो इसको दिया था लाड़ केम्स एन जी अन्डवनू पैट्रिक ने नेक्स्ट कोश्चन है कि पुनह अवलोकन धारड़ा यानि रिक्रियेशनल थियोरी किस बिद्वान ने दिया था दोस्तो इसको दिया था स्टैनली हाल ने नेक्स्ट है मनो बिसले स्रात्मक धारड़ा यानि साइको एनलेटिक थियोरी को किस ने प्रतिपादित किया था आप सभी लोग जानते हैं किस ने प्रतिपादित किया था तो सीगमंड फ्रायर ने इन्हों नहीं मन को तीन भागों बाटा है इड इगो एंड सुपर इगो नेक्ष दोस्तों समाजिक धारणा यानि की सोशियल फ्यूरिक का सिधान्त किसने प्रतिपादित किया था तो एरिस्टोटल नहीं यानि की अरास्तू ने किया था तो दोस्तों यह था आपके विश्व इतिहास यानि यूरोप जर्मनी रोम स्वीडन डेनमार्क आदी से आदी में सारिक सिच्छा का इतिहास क्या था उसके बारे में हमने डिटेल में बताया आई होप की आपको अच्छे से समझ में आया होगा दोस्तों और जो भी इसे मिश्टेक होगा आप मुझे कमेंट में जरूर बताईए और जो भी आपके मन में डाउट होगा उसे भी कमेंट में जरूर बताईए और वीडियो को ज्यादे सेयर भी किया किजिए और डेली ब वीडियो में तब तक के लिए जाहिए